कोई भी विपदा आई हो, हमारे पार्टी के लोग जो हैं बहुत ही मजबूती के साथ खड़े रहे हैं और हमारी पार्टी के लोगों के साथ बैठक भी हुई और जितनी ज़्यादा से ज़्यादा राहत के सामान और सामग्री जो है हम लोगों ने भिजवाने का काम किया और लगातार हमारे पार्टी के वर्कर जो हैं राहत कार्यों में लगे हुए हैं। अगर आप जिला प्रशासन से पूछोगे तो एक भी नाव जो है राष्ट्रीय जनता दल को नहीं देने का काम किया है। अब ये किस वजह से है या नहीं है, लेकिन जो लोग चेहरा चमकाने की राजनीति करते थे, सुशील मोदी जी, आपको याद है थोड़ी सी पानी आती थी तो भूख हड़ताल पे रहते थे, लेकिन आज वो उप मुख्यमंत्री हैं तो उनको एनडीआरएफ की टीम जो है रेस्क्यू करने का काम कर रही है। आज वो कहाँ है? आज वो कहीं नजर नहीं आ रहे। तो जो चेहरा चमकाने की जो राजनीति है, हम लोग नहीं, हम लोग काम में विश्वास करते हैं। हम लोग बड़े गंभीरता से इस चीज़ों को लिए हैं और गंभीरता से पार्टी ने हर एक कार्यकर्ताओं को ये जिम्मेदारी दी है कि राहत के कार्यों में लगे। अभी तो आप patna की स्थिति आप देखिएगा, पानी जो है अब धीरे धीरे कम हो रहा है, लेकिन दस दिन हो गया आपका ना सम्प हाउस काम कर रहा है, ना आपका पंप काम कर रहा है, नक्शा जो है वो नहीं है। जो इससे पहले जो आपके नगर आयुक्त थे वो उन्होंने इस्तीफा देने का काम किया, वो क्यों छुट्टी पे गए? उनको पकड़ना चाहिए कि नहीं पकड़ना चाहिए? आज जो आनंद किशोर हैं, जो patna के कमिश्नर हैं, वो गायब हैं। और मंत्री कौन है? नगर विकास मंत्री वही मंत्री हैं जो बालिका गृह मुजफ्फरपुर कांड में थे, वो नजर नहीं आते। और मुख्यमंत्री जो जवाब देते हैं, बोलते हैं कि ये बाढ़ है, ये प्रकृति की वजह से वो ये हुआ है। तो अब उनको इतना समझना चाहिए, अगर पंप हाउस काम नहीं कर रहा, ड्रेनेज सिस्टम का नक्शा नहीं मिल रहा, ड्रेनेज सिस्टम पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया है, तो ये प्राकृतिक आपदा नहीं बल्कि ये पूरी तरीके से भ्रष्टाचार हुआ है इसमें, और ये पूरा भ्रष्टाचार का खेल हुआ है। और आप देखिएगा पूरी patna में जिस प्रकार से पिछले बार भी जब पानी आया था कुछ कॉलोनियों में, उसमें हम गए थे, पिछले बार भी सरकार को चेताने का काम किया, लेकिन उन लोगों ने समझ चेतावनी को जो है बड़े हल्के में लिया। लेकिन आज देखिएगा इतनी बड़ी पानी जो जल जमाव जो है ये आया हुआ है, लेकिन इसको मुख्यमंत्री कहते हैं हथिया के वजह से है। ये शर्मनाक बयान है। पंद्रह साल से जो लोग सत्ता में रहे वो उनसे नक्शा तक नहीं मिल रहा ड्रेनेज सिस्टम का कि क्या हो रहा है patna में, कितने सम्प हाउस है, कितने पंप हैं, कितने की इक्विपमेंट्स खरीदे गए, कोई कुछ नहीं पता चल रहा। और मुख्यमंत्री जो है पंद्रह साल से वही हैं, सिर्फ चेहरा चमकाने की राजनीति करते हैं। और आप देखिएगा बीजेपी हो या जदयू के लोग हों, पूरी तरीके से जो है कुत्ते और बिल्ली के जैसा लड़ाई लड़ रहे हैं। पूरा बिहार को सर्कस बना देने का काम किया है इन लोगों ने। तो ये जनता जो है लालटेन ले करके इनको ढूंढने का काम कर रही है। आखिर इनके दोषी कौन है? पूरा सिस्टम आप देखिएगा, मंत्री कहते हैं कि उनकी अधिकारी नहीं सुनते, सीएम की सुनते हैं। तो सीएम जो है वो जवाब क्या देते हैं?
वो जो है जवाब देते हैं कि ये जो है हम लोगों को तैयार रहना चाहिए ऐसी आपदा को लेकर के। हम कहते हैं इस विपदा की घड़ी में कम से कम जो काम जो है वो लोगों को राहत की सामग्री वो पहुंचानी चाहिए।
लेकिन सबसे आश्चर्य की बात है कि जिस तरीके से मंत्री कह रहे हैं कि अधिकारी उनकी सुनते नहीं, डायरेक्ट सीएम को रिपोर्ट करते हैं, ये आधिकारिक बयान है नगर विकास मंत्री का।
हम्म।
आप भी रहे हैं सरकार में, क्या इस तरह के हालात आप लोग के साथ भी थे? क्या सही में नीतीश जी डायरेक्ट गाइड करते हैं अधिकारियों को?
देखिए, हम थे नहीं थे ये फर्क नहीं पड़ता, लेकिन पूरी तरीके से कहीं ना कहीं से अब बिहार में अफसरशाही जो है जनप्रतिनिधियों को इग्नोर किया जा रहा है, जनप्रतिनिधियों की बातों को नहीं माना जा रहा और पूरी तरीके से नीतीश कुमार जो हैं अपने कंट्रोल में लिए हुए हैं, लेकिन वो काम कौन से कर रहे हैं? पूरी तरीके से अब बोलते स्मार्ट सिटी, ये कौन सा स्मार्ट सिटी हो रहा है? यही patna के कमिश्नर जो है गरीबों का, चाहे दूध बेचने वाले हों, चाहे मछली बेचने वाले हों, चाहे ठेले वाले हों, ऑटो वाले हों, रिक्शा वाले हों, झुग्गी और झोपड़ी वालों को, उनको हटाने का काम कर रहे थे गरीबों को। आज जब विपदा आई है तो वो कहाँ है? आज कहीं नजर नहीं आ रहे, वरना वो सड़कों पे नजर आते थे। आखिर क्या वजह है कि कोई भी बिहार में भ्रष्टाचार होता है या कोई भी अपराध होता है तो उसकी सजा जो है ना अधिकारियों को मिलती है, ना कोई बड़े मंत्रियों को मिलती है। तो नीतीश कुमार जी का पूरी तरीके से संरक्षण है। और नीतीश कुमार जी कहते हैं कि सुशासन का राज है, कानून का राज है, विकास की बात करते हैं, चेहरा चमकाने की बात करते हैं, तो आज कहाँ है नीतीश कुमार जी का काम? आज कहीं नजर नहीं आ रहा। तो कहीं ना कहीं से जनता को जवाब तो देना ही पड़ेगा। और
बीजेपी के जितने बड़े नेता हैं, वो गिरिराज सिंह की बात की जाए या संजय पासवान जी हैं या जो भी हैं, सुरेश शर्मा जी हैं, उन लोगों ने अपना सारा का सारा बोला कि भाई ये जिम्मेवारी सरकार की बनती है। गिरिराज सिंह ने तो यहाँ तक कहा कि अगर ताली सरदार को तो गाली भी सरदार को, ये नीतीश कुमार का बनता है जिम्मेवारी अगर patna का ये स्मार्ट सिटी से अगर नरक सिटी बना है तो। आपको क्या लगता है कौन जिम्मेवार है?
देखिए, डबल इंजन की सरकार लोग कहते थे, डबल इंजन की सरकार आएगी तो बड़ा काम होगा, बिहार जो है तरक्की के रास्ते पे चला जाएगा, स्मार्ट सिटी बन जाएगा। यही डबल इंजन की सरकार जो एक कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ाई लड़ने का काम कर रहे, सर्कस बना देने का काम किया है। जवाबदेही कौन लेगा? जो लोग सत्ता में हैं, जो लोग अधिकारी हैं, जो लोग मंत्री हैं, तो इनको तो जिम्मेदारी लेनी चाहिए। लेकिन नीतीश कुमार जी तो जिम्मेदारियों से बच रहे हैं, अपनी गलती जो है प्रकृति पे छोड़ रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं से सुशील मोदी जी कहते हैं आर्थिक मंदी आती है तो बोलते हैं भादो है, भादो नहीं है तो बाढ़ है, बाढ़ नहीं तो सुखाड़ है, नहीं तो आपदा है। इस वजह से आपकी जो जिम्मेदारी जो है कम से कम वो तो निभाना चाहिए इन लोगों को, लेकिन जनता को गुमराह किया है और इसीलिए जनादेश का अपमान किया नीतीश कुमार जी ने। ये तो जवाब उनको देना पड़ेगा। आप देखिएगा जब से सरकार गई है तब से एनडीए की जब से सरकार आई है और महागठबंधन की सरकार गई है तब से आप एनडीए की सरकार कौन से सुर्खियों में रही है?
चाहे चमकी बुखार हो, चाहे बाढ़ हो, चाहे अपहरण हो, हत्या हो, लूट हो, गैंग रेप हो, बालिका गृह मुजफ्फरपुर कांड हो, शराब को लेकर के जिस तरह से माफियाओं का राज आ गया है, इसी वजह से सरकार जो है चर्चा में है। कोई अच्छे कार्य के लिए चर्चा में नहीं रही है बिहार सरकार। तो इसका जवाबदेही तो जनता तय करेगी। जनता मान रही है, देख रही है। अब चुनाव आने दीजिए, समय आने दीजिए, इनको जवाब मिलेगा।
एक और अंतिम सवाल कि बिहार सरकार के जितने अभी तक सीनियर अधिकारी हैं वो कह रहे हैं कि हम मंत्री हैं, वो कह रहे हैं कि हमारा नहीं, हमारी नहीं सुन रहे हैं इनके अधिकारी। कई नेताओं ने ये कहा, इवन कि आप तो देख रहे हैं कि उनके प्रवक्ता भी ट्वीट करके ये सब तो क्या हम ये जानना चाह रहे हैं कि क्या ये दिक्कतें आप लोग को भी आई थी?
आप, आप, आप देखिए ना,
क्योंकि कह रहे हैं कि नीतीश जी का कार्यशैली ऐसा है तो सब कुछ अपने पास समेट के रखते हैं।
देखिए हमारे पास वो दिक्कत पास्ट की बात नहीं, अभी हमको प्रेजेंट और फ्यूचर की बात करनी चाहिए। जहां तक प्रेजेंट और फ्यूचर की बात करें, अभी जो विपदा आई, नीतीश कुमार जी आठ नौ दिन बाद निकलते हैं patna में जायजा लेने, उनके साथ कौन अधिकारी मिले? क्या नगर विकास के प्रधान सचिव उनके साथ थे? नहीं थे। क्यों नहीं थे? patna नगर आनंद किशोर थे? नहीं थे। कौन लोग उनके साथ घूम रहे? फाइनेंस सेक्रेटरी को लेकर घूम रहे हैं। तो इन लोगों को क्यों बचाने का काम किया जा रहा है, जिसकी जवाबदेही है नीतीश कुमार जी को कम से कम वो तो नजर आने चाहिए थे उनके साथ, लेकिन उनके साथ वही कौन से अधिकारी नजर आ रहे हैं, ये देखने वाली बात थी।
विपक्ष क्या चाह रही है?
नहीं, विपक्ष चाह रही है कि अभी तो पानी जल जमाव है, इन्होंने दावा किया था यही सुशील मोदी जी की दो दिन रुक जाइए, दो दिन में पानी कम हो जाएगा, दस दिन हो गए अभी तक पूरी तरीके से कदम कुआं हो या राजेंद्र नगर हो, कई ऐसे इलाके हैं जो अभी भी जल जमाव जारी है, पानी नहीं निकला है, मोटर्स नहीं है। ये पूरी तरीके से इसकी जांच होनी चाहिए और गंभीरता से जांच होनी चाहिए और जो लोग दोषी हैं उसको सजा मिलना चाहिए, जवाबदेही तय होनी चाहिए।
दोषी केवल अधिकारी तो नहीं होंगे, नेता भी होंगे।
और अधिकारी नहीं, नेता हैं, मंत्री, हम तो कहते हैं मुख्यमंत्री खुद दोषी हैं जो पंद्रह साल तक राज किए हैं, बिना एक चीज, छोटी चीज बिहार में हरकत उनसे बिना इजाजत के नहीं होती है, लिए हुए उनसे नहीं होती है, तो जिम्मेदारी तो उन्हीं की है। और नैतिकता की बात करने वाले जो अंतरात्मा जगाने की बात करते हैं उनको तो हम लोग कहते हैं इस्तीफा देना चाहिए। हर छोटी मोटी बात को लेकर के राजनीति चमकाने के लिए गवर्नर हाउस जाते हैं। जब इतनी बड़ी विपदा आई है जिसका पूरा जिम्मेदार नीतीश कुमार हैं, पूरी तरीके से फेल हो चुके हैं, जनता के सामने जो है गिर चुके हैं, फिर भी उनकी अंतरात्मा नहीं जाग रही है, तो उनको तो जिम्मेदारी लेनी चाहिए और नैतिकता के आधार पर उनको कम से कम इस्तीफा देना चाहिए। हम लोग पूरी तरीके से नीतीश कुमार की इस्तीफे की मांग करते हैं। नीतीश कुमार जी अपने अंतरात्मा को जगाएं, नैतिकता के सवाल को जगाएं और जाकर के गवर्नर हाउस जाकर के इस्तीफा देने का काम कीजिए। बिहार उनसे चल नहीं रहा।